हाई पिटाइन्स, हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है और आज हम करने वाले हैं शब्द बनाओ लेकिन उससे पहले हम क्या लिखेंगे? देट, वाज देट क्या है? 17.8.20 दिल सोंबार कक्षा कार्य कक्षा कार्य शब्द बनाओ आपने व्यंजन और मात्राम को जोड़के शब्द बनाने ठीक है? प्लस का मतलब होता है जोड़ना आपको मैंने पहले भी करवा रखें ठीक है बटा? तो आपने जो ये प्लस का साइन है ये नहीं लगाना बाकिस्त व्यंजन ग, म, ल, आ लग, ल, आ, लेकिन आपने मात्रा के व्यंजन के साथ मात्रा को बोलना है व्यंजन के साथ मात्रा को बोलना है ग, म, ल, आ, ग, म, ल, आ, ग, म, ल, आ, न, न, क, प्लस, इ, प्लस, त, प्लस, आ, प्लस, ब, आपको मैंने पहले भी बताया है था कि जिस व्यंजन के बाद मात्र छोटी की मात्रा होती है जिस व्यंजन के बाद एक की मात्रा होती है वो उसी व्यंजन से पहले लग जाती है इसे कर है कर तो मात्रा का आएं वियंजन के कर के बाद तो मात्रा कहा आ जाएगी शीप्ट हो जाएगी कर से पहले की की ता तब की ता आ ब की-ता-ब की-ता-ब ठीकर में बिटा नेक्स तप-ई तप-ल-ई तप-ई तप-ल-ई इसमी जाएगी क्या होगा बिटा तब के बाद इक ही मात्रा है तो ये तब से पहले शीप्ट हो जाएगी तिक नेक्स क्या है तब ली अालın लाओ जोगी है ए-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई next okay me mo i r a me ra me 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 ra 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 me ra next okay Oh po lo o pi ta ta o o o p पी, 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 ता, प, पी, ता, प, प, इ, त, आ, प, पी, ता, तो इस तरह से आपने शब्द बनाने हैं. वेजिनों हो और मात्राओं को जोड़ कर, ठीक है मिटा, बारी